आज हम जानेंगे 24 तीर्थंकरों के नाम, उनके चिन्ह या lanchan और tirthankar 24 ही क्यों होते हैं, इन सब के बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं 24 तीर्थंकरों के नाम और उन्हें कैसे याद रखें, वो भी जानेंगे। tirthankar ke naam याद हो जाने के बाद उनके नाम के पीछे भगवान, नाथ या स्वामी लगाकर ही बोलें। तो सबसे पहले जानते हैं तीर्थंकरों के नाम को याद कैसे रखें। तो प्रत्येक दिन तीन तीर्थंकरों का नाम अच्छे से याद कर ले। जैसे प्रथम तीन tirthankar ke naam है ऋषभ, अजित, संभव। चौथे से छठे tirthankar का नाम है अभिनंदन, सुमति, पदम। सातवें से नौवें tirthankar ke naam है सुपार्श्व, चंद्र, सुविधि। दस से बारहवें tirthankar ke naam है शीतल, श्रेयांस, वासु। तेरहवें से पंद्रहवें tirthankar ke naam है विमल, अनंत, धर्म। सोलह से अठारहवें tirthankar ke naam है शांति, कुंतु, अर। उन्नीस से इक्कीसवें tirthankar का नाम है मल्ली, मल्ली मुनिसुव्रत नेमी। इक्कीस से चौबीसवें tirthankar का नाम है अरिष्ट नेमी, पार्श्व महावीर। अब सब नाम एक साथ बोलते हैं। ऋषभ, अजित, संभव, अभिनंदन, सुमति, पदम, सुपार्श्व, चंद्र, सुविधि, शीतल, श्रेयांस, वासु, विमल, अनंत, धर्म, शांति, कुंतु, अर, मल्ली, मुनिसुव्रत, नेमी, अरिष्टनेमी, पार्श्व महावीर। तो जब एक बार याद हो जाए तो tirthankar ke naam के पीछे भगवान, नाथ या स्वामी लगाना न भूलें। जैसे भगवान ऋषभ, महावीर स्वामी, अजीतनाथ, ऐसे। अब जानते हैं कि tirthankar आखिर 24 ही क्यों होते हैं, 25 या 23 क्यों नहीं होते। तो कुछ एक प्रकृति के नियम होते हैं जिनमें हम क्यों कैसे नहीं लगा सकते। जैसे सप्ताह में सात दिन ही क्यों होते हैं, आठ क्यों नहीं होते, साल में बारह महीने ही क्यों होते हैं, तेरह महीने क्यों नहीं होते, साल में तीन सौ पैंसठ दिन ही क्यों होते हैं, तीन सौ चौंसठ क्यों नहीं होते। तो इस तरह कई और प्रश्न खड़े होते हैं। तो प्रकृति के कुछ एक नियम ऐसे ही बने होते हैं जिनका जवाब केवल सर्वज्ञ ही दे सकते हैं और अभी वर्तमान में इस भरत क्षेत्र में कोई सर्वज्ञ नहीं है। अब जानते हैं आखिर हर tirthankar की मूर्ति के नीचे एक चिन्ह या lanchan होता है, वो किस आधार पर रखा जाता है उसके बारे में।
तो tirthankara 24 है। प्रत्येक tirthankara का एक चिन्ह होता है जिसे lanchan या लक्षण या चिन्ह कहते हैं। tirthankara मूर्तियाँ प्राय समान होती है। केवल ऋषभदेव की कुछ मूर्तियों के सिर पर जटाएँ पाई जाती है और पार्श्वनाथ की मूर्तियों के ऊपर सर्प का फन होता है। सुपार्श्वनाथ भगवान की कुछ मूर्तियों के सिर के ऊपर भी सर्प का फन मिलता है। सुपार्श्वनाथ और पार्श्वनाथ के सर्प के फनों में साधारण सा अंतर मिलता है। सुपार्श्वनाथ की मूर्तियों के ऊपर पांच फन होते हैं और पार्श्वनाथ की मूर्तियों के सिर के ऊपर सात, नौ, ग्यारह या सहस्र सर्प फन पाए जाते हैं। इन तीर्थंकरों के अतिरिक्त से सभी tirthankara की मूर्तियों में कोई अंतर नहीं होता है। उनकी पहचान उनकी चरण चौकी पर अंकित उनके चिन्हों से की जाती है। चिन्ह न हो तो दर्शक को या लोगों को पहचानने में बड़ा भ्रम हो जाता है। कभी-कभी तो lanchan रहित मूर्ति को साधारण जन चतुर्थ काल की मान बैठते हैं, जबकि वस्तुतः श्रीवत्स lanchan और अष्ट प्रातिहार्य से रहित मूर्ति सिद्धों की कही जाती है। इसलिए मूर्ति के द्वारा tirthankara की पहचान करने का एकमात्र साधन tirthankara प्रतिमा की चरण चौकी पर अंकित उनका चिन्ह ही है। tirthankara मूर्ति विज्ञान में चिन्ह या lanchan का अपना विशेष महत्व होता है। इन चिन्हों के संबंध में ये बात जानने योग्य है कि इन चिन्हों का कारण क्या है, ये tirthankara प्रतिमाओं पर कब से और क्यों उत्कीर्ण किए जाने लगे और शास्त्रीय दृष्टिकोण क्या है इसके पीछे। तो ऐसा माना जाता है कि इंद्र भगवान के अभिषेक के समय उनके शरीर पर जिस वस्तु की रेखाकृति देखता है उसी को उनका चिन्ह घोषित कर देता है। tirthankara के दाएं पैर के अंगूठे पर जन्म के समय इंद्र यानी देवलोक के शकेंद्र जो चिन्ह देखते हैं उसी को उनका चिन्ह निश्चित कर दिया जाता है या घोषित कर दिया जाता है। tirthankara मूर्ति निर्माण के प्रारंभिक काल में मूर्तियों पर lanchan उत्कीर्ण करने की परंपरा नहीं थी। लोहानीपुर की मौर्यकालीन या शक कुषाणकालीन मूर्तियों पर lanchan नहीं पाए जाते थे।
बाद के काल में लांछनों के अंकन की परंपरा प्रारंभ हुई और इनका अंकन मूर्ति के पादपीठ पर किया जाने लगा। फिर भी चिन्हों की कारण मीमांसा आज भी एक शोध मांगती है कि आखिर इन चिन्हों के साथ कौन से मनोवैज्ञानिक तथ्य जुड़े हैं और कौन सी श्रेष्ठताएं चिन्हों में झांकती है जो तीर्थंकरों की विशिष्ट पहचान बनती है। अब जानते हैं 24 तीर्थंकरों के 24 चिन्ह। भगवान ऋषभ का चिन्ह है वृषभ या बैल। अजितनाथ भगवान का चिन्ह है हाथी। संभवनाथ का चिन्ह है अश्व या घोड़ा। अभिनंदन प्रभु का चिन्ह है बंदर। सुमतिनाथ भगवान का चिन्ह है चक्रवाक पक्षी। पद्म प्रभु भगवान का चिन्ह है कमल। सुपार्श्वनाथ भगवान का चिन्ह है स्वस्तिक, तो चंद्र प्रभु भगवान का चिन्ह है अर्धचंद्र। सुविधिनाथ भगवान का चिन्ह है मगरमच्छ, तो शीतलनाथ भगवान का चिन्ह है श्री वृक्ष। श्रेयांसनाथ भगवान का चिन्ह है गेंडा, तो वासुपूज्य भगवान का चिन्ह है महिष। विमलनाथ भगवान का चिन्ह है विमलनाथ भगवान का चिन्ह है शूकर, तो अनंतनाथ भगवान का चिन्ह है सेही। धर्मनाथ भगवान का चिन्ह है वज्रदंड, तो शांतिनाथ भगवान का चिन्ह है हिरन। कुंतुनाथ भगवान का चिन्ह है बकरा, तो अरनाथ भगवान का चिन्ह है मछली। मल्लीनाथ भगवान का चिन्ह है कलश, तो मुनि सुव्रत भगवान का चिन्ह है कछुआ। नमीनाथ भगवान का चिन्ह है नीलकमल, तो अरिष्टनेमी भगवान का चिन्ह है शंख। पार्श्वनाथ भगवान का चिन्ह है सर्प, तो महावीर भगवान का चिन्ह है शेर या सिंह। तो ये थी jain tirthankar भगवान से संबंधित संक्षिप्त जानकारी। आज का प्रश्न है, tirthankar और सामान्य केवली में क्या अंतर है? कोई भी तीन अंतर कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।